हेला फ्रेंड आपको कैसे हैं उमीद है अच्छे होंगे तो चलिए कुछ नहीं ट्राइ करते हैं आज में जा रही हूं ब्रेट का इस प्रिसल मिठाई बना जो बिल्कुल 2-3 मिनट के अंदर में तयार हो जाती है तो चलिए सुरू करते हैं इसमें 4-5 ब्रेट लगेंगे और इसे अच्छा से मेल्ट होने दे आपको अगर इलाइची फ्लेवर अच्छी लगती हो तो आप इसमें इलाइची भी टाल सकते हैं इसे मैं चलाओंगी आप देख सकते हैं मैंने एक साद 2 ब्रेट को कट कर रही हूं आप चाहे दो सिंगल भी कट कर सकते हैं इसे मैं चार ब अगर आपको इलाची की फ्लेवर अच्छी लगती हो तो आप इसमें डाल सकते हैं इस तरह से तो आप देख सकते हैं मैंने यहां सबको काट लिये हैं आप देख सकते हैं इधर मैंने तवा गर्म कर लिया है उसके बाद में आप चाहें तो थोड़ा सा इस पर बटर डाल करके इसे सेख सकते हैं इस तरह से थोड़ा सा बटर डाल दें बटर हो गी हो इस तरह से आप गी को चाह प्रस से रोस्ट कर लें अब इस पर जो पीसे मैंने बनाई है प्रेट की दिख सकते हैं इस तरह से आप इस पर डालते जाएं यह के करके जितना ताबा में आप आए उतना आप डाल दीजिए फ्लेम को ज्यादा तेजन मत रखिए इस तरह से आप भी तलट लें इस तरह से दोनों तरफ से करावन जाना चाहिए यह मिठाई बहुत ही तेस्टी और यम्मी आपको लगेगी कोई भी महाना है आप पुरांत जटप ब्रेडल मंगाईए और इसे तुवंत बनाईए और सर्व कीजिए बच्चे भी बरे ही चाव से इसे खाते हैं इस तरह से दोनों तरफ से सिख जाएगा इसके बाद मैं आगे का प्रॉसेस आप लोग को दिखाती है देख सकते हैं मैंने सारे को सिख लिया है इस तरह से दे देखिए इस तरह से आप भी भी गो डाले इसे और भी डालते जाए इस तरह से और प्लेट में इसे इस तरह से देखिए रसवरी की तरह यह पूरी लग रही है आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने सारे को निकाल लूंगी और डालती जाओंगी आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी और टेस्टी है यह बहुत जल्दी बन भी जाता है आप लोग भी बना इसे और अपने घर पे इंजवाय करें कैसा बना उससे शेयर करें अगर आप ल अगर आप